तो एंगुलर सीखने की सीरीज में आज हम लोग देखने वाले हैं Multiple Conditions. मतलब यदि आपको if else if use करना हो अपने एंगुलर वाले कोड में तो उसके लिए आप क्या करोगे। तो देखिए, यदि आप Multiple Condition यूज करना चाहते हो तो यहाँ पे आप if else if नहीं लिखते हो। मतलब जिस तरह आप सी सी प्लस प्लस में लिखते थे कि यदि इफ नहीं चलता था तो उसके बाद आप एल्स if use करते थे, यहाँ पे वो चीज़ नहीं है। यहाँ पे आपको अलग मेथड यूज करने होते हैं। वो कौन से मेथड है वो हम लोग यहाँ पे समझते हैं। तो यदि याद हो तो ये हमने लास्ट टाइम किया हुआ था कोड, ठीक है। तो यहाँ पे इसको कम्प्लीटली क्लीन कर लेते हैं। आ, यहाँ से ये रिमूव कर लिया और डॉट एच टी एम एल में भी सारे रिमूव कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे if else if condition समझने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं एक वेरिएबल आईडी और आईडी की वैल्यू रख लेते हैं वन, ऑल राइट। और यहाँ पे सिंपली हम लोग लेते हैं एनजी टेम्पलेट और एनजी टेम्पलेट में यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं सेम वही एनजी if square bracket वाला ले रहे हैं हम लोग और यहाँ पे कंडीशन ले लेते हैं। कंडीशन क्या लेते हैं कि यदि आईडी की वैल्यू वन हो तो ये वाला कोड हमारा चलेगा, तो यहाँ पे रख लेते हैं वन, ऑल राइट। और इसी को कर लेते हैं control C control V control V, okay, तीन ही रखते हैं। यहाँ पे कर लेते हैं टू, यहाँ पे कर लिया थ्री, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, ऑल राइट। यही हो गया आपका if else if condition Angular के टर्म में। यहाँ पे if else if में क्या करते थे कि यदि इफ नहीं चलता है तो एल्स if चले। उसी तरह यहाँ पे ये है कि यदि ये वाला नहीं चला तो इसके बाद वाला चलेगा, इसके बाद वाला नहीं चला तो इसके बाद वाला चलेगा। मतलब जो आपका इफ वाला कंडीशन है उसी को यहाँ पे as a if else if use कर सकते हो, ऑल राइट। तो यहाँ पे आंसर क्या आना चाहिए आपका, वन आना चाहिए। तो देख सकते हो यहाँ पे वन शो कर दिया है। यदि यहाँ पे हम लोग लेते थ्री तो ये थ्री वाला शो करता, ऑल राइट। तो ये हो जाते हैं आपके Multiple Condition. इसको अलग तरीके से यदि यूज करना हो तो वो भी कर सकते हो। उसके लिए यहाँ पे आप यूज कर लेते हो एनजी कंटेनर। जब आप Multiple Condition यूज करते हो तो स्ट्रक्चरल directive में आप एनजी कंटेनर भी ले सकते हो, ये काइंड ऑफ टैग बोल सकते हो। तो एनजी कंटेनर में जो आप ये कंडीशन ले रहे हो, ये कंडीशन यहाँ पे ना लेके यहाँ पे लेते हैं और यहाँ पे एनजी if ना यूज करके हम लोग ले लेते हैं एनजी टेम्पलेट आउटलेट। ये बहुत इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट है तो इसको आप जरूर याद रख लेना, NG template outlet, all right. तो यहाँ पे एनजी टेम्पलेट आउटलेट में यदि आईडी की वैल्यू वन हो तो यहाँ पे ये वाला चले, तो इसके लिए यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं वन।
ओके, एक वेरिएबल ले लिया। तो इस वेरिएबल को यहाँ पे गेट करने के लिए आप लिख सकते हो कि यदि आईडी की वैल्यू वन है तो हमारा ये वाला वन चले। यहाँ पे अभी देखिए, यदि आप एनजी कंटेनर यूज करना चाहते हो ना, तो यहाँ पे आप टर्नरी ऑपरेटर यूज कर सकते हो। वो कैसे करते हैं कि यदि यहाँ पे आईडी की वैल्यू वन हो तो यहाँ पे वन वाला चले, जो कि ये है, नहीं तो इसको कर लेते हैं टू। ओके, तो उसके लिए यहाँ पे आपको लेना है कॉलन, मतलब एल्स इफ। आईडी की वैल्यू यदि टू रही तो यहाँ पे टू वाला कॉल हो जाए, नहीं तो एल्स में थ्री वाला कॉल हो जाए। देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे हमने लिया कि यदि आईडी की वैल्यू वन हो तो वन वाला चले, जो कि ये वाला है, नहीं तो यदि आईडी की वैल्यू टू हो तो ये वाला चले, नहीं तो एल्स में ये वाला चले। ओके, जब आप क्वेश्चन मार्क लेते हो तो ये हो गया आपका इफ। जब आप कॉलन लेते हो बीच में तो ये आप एल्स इफ की तरह ट्रीट करता है, और जब आप लास्ट में लेते हो कॉलन तो ये आपका एल्स की तरह ट्रीट करता है। ओके, तो ये हो गया आपका इफ, ये वाला क्वेश्चन मार्क और ये वाला मिलके हो गया आपका एल्स इफ, और ये लास्ट में हो गया एल्स। ओके, तो इस केस में आपका लास्ट वाले में ये वाला चलेगा, तो यहाँ पे कर लेते हैं थ्री। ऑल राइट, तो इस केस में आंसर क्या आना चाहिए, थ्री आना चाहिए। तो इसको रिफ्रेश किया तो देख सकते हो थ्री शो कर रहा है। यदि यहाँ पे वैल्यू चेंज करते हैं, यहाँ पे सपोज कर लिया टू, तो टू वाला चलना चाहिए, तो चेक कर लेते हैं, देख सकते हो। ऑल राइट, तो ये हो जाते हैं आपके मल्टीपल कंडीशंस। तो उम्मीद है वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी, सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, happy learning.